Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं QuestionedDocuments के फिफ्टी थर्ड पार्ट पर, जहां पर हम बात करने वाले हैं फोटोकॉपी मशीन की वर्किंग के बारे में। यहां पर हम समझने वाले हैं कि जो फोटोकॉपी मशीन होती है वो कौन कौन सी टेक्निक्स को फॉलो करती है, क्या बेसिक प्रिंसिपल होता है, क्या इसका पूरा Working Procedure होता है। तो ये सारी चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। और एक मैं आपको Disclaimer पहले से ही दे दूं, अगर आपने इसके पार्ट्स को आप वीडियो नहीं देखा होगा तो ये आपको वीडियो नहीं समझ में आएगा, क्योंकि जो इसकी वर्किंग है इसमें जो पार्ट्स यूज़ किए जाते हैं उनका क्या काम होता है वो सारा का सारा ऑलरेडी हम पार्ट्स वाले वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। तो इस वजह से ये वीडियो को देखने से पहले जो फोटोकॉपी मशीन के पार्ट्स वाला वीडियो मैंने बनाया था उसको देख लीजिएगा, तो वहाँ पर आपको जब समझ में आ जाएगा तो आपको वर्किंग समझना और आसान हो जाएगा। ठीक है, तो अभी हम स्टार्ट कर लेते हैं। और सबसे पहले अगर हम बात करें जो फोटोकॉपी मशीन में अलग अलग तरह की टेक्निक्स यूज़ करी जाती हैं वो कौन कौन सी होती हैं, तो इसमें सबसे पहली तो होती है आपकी केमिकल प्रोसेस, सेकेंड है आपकी थर्मल प्रोसेस और थर्ड होती है आपकी इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रोसेस। तो ये तीन तरह की प्रोसेस होती हैं जो कि फोटोकॉपी मशीन में यूज़ करी जाती हैं। मतलब अलग अलग तरह की मशीन में अलग अलग तरह की टेक्निक को यूज़ करा जाएगा। ठीक है, मतलब ऐसा नहीं होता है कि एक ही फोटोकॉपी मशीन में ये तीनों तरह की प्रोसेस को यूज़ करा जाता है, एक प्रोसेस को एक तरह की फोटोकॉपी मशीन में यहाँ पर यूज़ करते हैं। ठीक है, तो अभी हम यहाँ पर एक एक करके तीनों ही टेक्निक्स को समझ लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें केमिकल प्रोसेस की, तो जो केमिकल प्रोसेस है यहाँ पर एक लाइट सेंसिटिव पेपर का यूज़ करा जाता है जिसको डायरेक्टली ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के कांटेक्ट में लाया जाता है और यहाँ पर एक स्पेसिफिक तरह का केमिकल कॉम्पोजिशन को अप्लाई किया जाता है, केमिकल कॉम्पोजिशन का यूज़ करा जाता है जिसको आपको अप्लाई करना होता है इस लाइट सेंसिटिव पेपर के ऊपर, ताकि जो भी आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट पर जो भी चीज़ें अवेलेबल होती हैं वो सारी की सारी फोटोकॉपी की तरह से जो आपने लाइट सेंसिटिव पेपर यूज़ करा है उस पर ट्रांसफ़र हो जाती हैं। ठीक है, और यहाँ पर क्योंकि केमिकल रिएक्शन यूज़ करी जाती है, केमिकल अप्लाई करे जाते हैं और कुछ लाइट सेंसिटिव पेपर का यूज़ करा जाता है फोटोकॉपी प्रोड्यूस करने के लिए, तो इसी वजह से इस टेक्निक को हम बोलते हैं केमिकल प्रोसेस। ठीक है, ये तो हो गया आपका केमिकल प्रोसेस। नेक्स्ट हम बात करें थर्मल प्रोसेस की, तो थर्मल प्रोसेस में क्या रहता है, यहाँ पर भी आपकी जो फोटोकॉपिंग पेपर होता है उसके ऊपर अलग अलग तरह के केमिकल्स का अप्लाई किया जाता है और साथ में ये जो पेपर होते हैं ये जब आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के कांटेक्ट में आते हैं तो उसके बाद में इसके ऊपर कुछ आपकी एक्सपोजर लाइट मतलब लाइट का कुछ एक्सपोजर किया जाता है। लाइट के लिए बेसिकली यहाँ पर जो इंफ्रारेड लैंप होती है उसका यूज़ करते हैं तो उसकी अलग अलग डिग्री की हीट को आपके जो पेपर होता है उसके ऊपर इम्पैक्ट डाला जाता है और इस हीटिंग की वजह से जो भी आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट पर कंटेंट होता है वो सारा का सारा आपके जो पेपर आपने यूज़ करा है फोटोकॉपी पेपर उसके ऊपर ट्रांसफ़र हो जाता है। और यहाँ पर बेसिकली जो लैम्प यूज़ होती है वो थोड़ी सी हीट प्रोड्यूस करती है, तो इसी वजह से जब आपकी फ़ोटोकॉपी निकलती है तो वो आपकी थोड़ी सी हीटेड होती है, हल्की सी गर्म होती है, ठीक है। और अगर हम बात करें थर्मल प्रोसेस जो रहती है, इसका बेस्ट एग्जांपल क्या है, तो जो थर्मोफैक्स रहती है, थर्मोफैक्स एक मशीन रहती है, यहाँ पर आपकी ये थर्मल प्रोसेस को ही यूज़ करा जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हो गई थर्मल प्रोसेस के बारे में। और ये इतना ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है, बस बेसिक बेसिक चीज़ें हैं कि आपके थर्मल प्रोसेस में लाइट और लैम्प यूज़ करी जाती है, एक्सपोजर लैम्प यूज़ करी जाती है, I R raise use करी जाती है जो कि हीट प्रोड्यूस करती हैं, साथ में कुछ केमिकल्स भी यूज़ करे जाते हैं। केमिकल प्रोसेस में आपके केमिकल्स डायरेक्टली यूज़ करे जाते हैं लाइट सेंसिटिव पेपर के साथ में, तो इस वजह से वो केमिकल प्रोसेस है। अभी जो थर्ड वाली है इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रोसेस, ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट हो जाती है। यहाँ पर होता क्या है, ये एक तरह का आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रोसेस होती है based on physical and electrostatic phenomena due to which the static electricity produces an opposite charge on the paper conductive surface. मतलब कि यहाँ पर क्या रहता है, जो आपकी स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी होती है, जो आपके चार्जेस होते हैं वो आपके निगेटिव चार्जेस आप आपके फॉर्म होते हैं पेपर को पेपर के सरफेस पर ट्रांसफ़र होने के लिए। और यही बेसिकली जो आपकी प्रोसेस होती है ये थर्मोफैक्स में भी यूज़ होती है और साथ साथ में ज़्यादातर इसका जो यूज़ करा जाता है वो ज़ेरोग्राफी टेक्निक में यूज़ करा जाता है। ज़ेरोग्राफी टेक्निक का मतलब होता है ऐसी टेक्निक जहाँ पर जो इंक यूज़ करी जा रही है टोनर के फॉर्मेट में, जो हम इंक यूज़ कर रहे हैं वो टोनर जो है ड्राई फॉर्मेट में है और वो प्लास्टिक के पार्टिकल्स होते हैं। तो जब वो प्लास्टिक के पार्टिकल्स हीट करे जाते हैं थोड़ा सा, तब वो अपनी इंक को रिलीज़ करते हैं, ठीक है। तो ये चीज़ आपकी ज़ेरोग्राफी होती है। ज़ेरोग्राफी के अगर एक एक वर्ड में समझें तो जो आपकी ड्राई ड्राई राइटिंग होती है, जो ड्राई फोटोकॉपिंग होती है, वो आपका ज़ेरोग्राफी कहलाता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो आपका फोटो कंडक्टर होता है, जो फोटो कंडक्टर ड्रम होता है, उसमें आपके अलग अलग तरह की फोटो कंडक्टिव मटेरियल की कोटिंग करी जाती है ये सारे चार्जेस वगैरह को प्रोड्यूस करने के लिए, तो वो जनरली आपका सेलेनियम को यूज़ करा जाता है, ठीक है। तो ये बेसिक सा आपका था जो कि आपके ज़ेरॉक्स मशीन्स जो होती हैं वहाँ पर आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रोसेस यूज़ करा जाता है। अब ये किस तरह से होता है इसी को पूरा डिटेल में इसी वीडियो में आज हम समझेंगे, ठीक है। बाकी दोनों ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं थे तो इसी वजह से उनको पूरा उतना डिटेलिंग में हम नहीं कवर कर रहे हैं। बस जो आपका केमिकल प्रोसेस थी वो लगभग आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रोसेस से सिमिलैरिटी रखता है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, जो इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रोसेस है यहाँ पर आपके ड्राई पार्टिकल्स का यूज़ करा जा रहा है। ड्राई जो ड्राई इंक होती है, ड्राई टोनर होता है, उसको यूज़ करा जाता है। लेकिन जो केमिकल प्रोसेस होती है वहाँ पर ड्राई की जगह पर कुछ केमिकल्स यूज़ करे जाते हैं जो कि वेट होते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो इसी वजह से उसको हम केमिकल प्रोसेस कहते हैं। बाकी दोनों की वर्किंग में आज सच बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, ठीक है। तो अभी हम आगे मूव करते हैं और अब हम बात कर लेते हैं जो आपकी फोटोकॉपी मशीन पे जो फोटोकॉपी का वर्किंग प्रिंसिपल होता है वो क्या होता है, किस बेस पर फोटोकॉपी मशीन वर्क करती है। तो इसके बेसिकली दो आपके बेसिक प्रिंसिपल होते हैं, दो फंडामेंटल प्रिंसिपल होते हैं, जिसमें से पहला तो ये है कि ऑपोजिट चार्ज अट्रैक्ट, जो ऑपोजिट चार्जेस होते हैं वो अट्रैक्ट होते हैं। कैसे होते हैं उसको अभी हम समझेंगे जब इसकी वर्किंग समझेंगे। उसके अलावा जो टेंडेंसी होती है सर्टेन मटेरियल्स की to become more electrically conductive after absorbing electromagnetic radiation such as U V, infrared, visible light etcetera. मतलब कि जो अलग अलग मटेरियल्स होते हैं उनकी जो अलग अलग तरह की रेडिएशंस होती हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस होती हैं, जैसे कि यूवी हो गया, I R हो गया, विजिबल लाइट हो गई, तो इसको एब्जॉर्ब करने के बाद में वो हल्का सा इलेक्ट्रिकली कंडक्टिव हो जाते हैं, यानी कि उस पर या तो पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा या तो नेगेटिव चार्ज आ जाएगा। तो इस चीज़ को हम बोलते हैं फोटो कंडक्टिविटी। फोटो कंडक्टिविटी का सिंपल सा मतलब होता है कि फोटो कंडक्टिविटी जो आपके सेमी कंडक्टर्स होते हैं, जो किसी ऐसे चीज़ के कांटेक्ट में आने पर या तो पॉजिटिव चार्ज गेन कर लें या तो नेगेटिव चार्ज गेन कर लें, वो डिपेंड करेगा उस पर्टिकुलर मटेरियल की जो भी उसका नेचर होगा उसके ऊपर, ठीक है। तो ये दो वर्किंग प्रिंसिपल होते हैं, opposite charges and tendency to tendency of certain materials to become more electrically conductive after absorbing electromagnetic radiation, ठीक है। तो ये दोनों पॉइंट एक तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इनको बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा कि फोटोकॉपी मशीन किस बेसिक प्रिंसिपल पर वर्क करती है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। तो इतना हो गया और अभी हम आगे मूव करते हैं और अब इसकी वर्किंग को समझ लेते हैं। सो बेसिकली इसकी जो वर्किंग होती है इसको अगर हम क्लासीफाई करें तो पांच स्टेप्स में क्लासीफाई कर सकते हैं, जिसमें सबसे पहला तो होता है आपका चार्जिंग, सेकंड होता है एक्सपोजर, थर्ड होता है आपका डेवलपिंग, फोर्थ होता है ट्रांस, फिफ्थ होता है फ्यूजिंग। कैसे कैसे होता है इसको अभी हम अपने एक इमेज की हेल्प से समझते हैं, ठीक है। तो अब इसमें होता क्या है, यहाँ पर आप इस इमेज को थोड़ा सा ध्यान से समझिए। तो यहाँ पर सबसे पहले तो ये जो आप सर्कल देख रहे हैं ये है आपका ड्रम। अब इस ड्रम पे यहाँ पर आपका जो ऊपर साइड में लगा हुआ है ये है आपका चार्जिंग कोरोना, ये है आपका ट्रांसफ़र कोरोना, यहाँ पर ये वाली जो यूनिट है ये आपकी टोनर यूनिट है। उसके अलावा यहाँ पर जो आपका ये रोलर लगे हुए हैं ये आपके फ्यूज़र के रोलर हैं। साथ में ये वाले जो दो यूनिट्स लगी हुई हैं ये आपकी क्लीनिंग यूनिट है। ठीक है, इतनी चीज़ें हो गई, अभी आपने समझ लिया ये कहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं। उसके अलावा यहाँ पर ये जो आपका सबसे ऊपर वाला पोर्शन है ये आपकी ग्लास की सरफेस है, जिसके नीचे इस जगह पर आपकी लाइट लगी हुई है। ये जो लाइट है आपकी रन करती है जब आप फोटोकॉपी करना स्टार्ट करते हैं तब। ठीक है, तो आपने जो ग्लास सरफेस है इसके ऊपर एक आपने पेज को रखा, जिस भी डॉक्यूमेंट का, मान लीजिए ये आपके पास एक डॉक्यूमेंट था, इस पर काफ़ी कुछ लिखा हुआ था, आपको इसकी बहुत सारी ज़ेरॉक्स कॉपी चाहिए, इसको आपकी फ़ोटोकॉपी चाहिए। तो आपने क्या किया, इस पर्टिकुलर पेज को जो आपकी यहाँ पर जो ग्लास सरफेस थी इसके ऊपर जस्ट रिवर्स, यानी कि इस साइड में लिखा हुआ है तो इसको आपने पलट के रखा और आपने इस ग्लास सरफेस पर जब आप रखेंगे और आप फ़ोटोकॉपी स्टार्ट करेंगे तो सबसे पहला काम यहाँ पर होता है कि जो भी आपका पहले तो आपको इसको कैप्चर किया जाएगा, बट कैप्चर करने से पहले मतलब जब आपने फ़ोटोकॉपी मशीन को स्टार्ट किया तो आपका जो ड्रम होता है सबसे पहले तो उसको चार्ज होना पड़ता है। चार्ज होने के लिए जो चार्जिंग कोरोना होता है ये काम करता है। अब चार्जिंग कोरोना जो रहता है वो करता क्या है, यानी कि जो जो आपका ड्रम होता है वो फोटो कंडक्टिव होता है। फोटो कंडक्टिव का मतलब कि जब उस पर कुछ चार्ज आएगा तो वो निगेटिव चार्ज यहाँ पर प्रोड्यूस होता है। तो चार्जिंग कोरोना जो ड्रम होता है उसको चार्ज करने का काम करता है थ्रू उस पर जो ड्रम के ऊपर जो भी आपकी फोटो कंडक्टिव मटेरियल की कोटिंग होती है उसका यूज़ करते हुए। तो जब ये ऐसा करता है तो फोटो कंडक्टिव जो ड्रम होता है इसके ऊपर आपका निगेटिव चार्ज प्रोड्यूस हो जाता है। ठीक है, ये आपका यहाँ पर ये निगेटिव चार्ज प्रोड्यूस हो गया। अब इसके बाद में हुआ क्या, जब आपने फोटोकॉपी स्टार्ट करी थी तो आपने पेपर को ग्लास सरफेस के ऊपर इस जगह पर रखा हुआ था। ठीक है, ये आपका पेपर रखा हुआ है, मान लीजिए ए लिखा हुआ है, इसकी आपको ज़ेरॉक्स चाहिए है। ठीक है, तो अब आपने इसके बाद क्या किया, फोटोकॉपी जब स्टार्ट करी तो जो आपकी लाइट थी वो लाइट इसके ऊपर रन करती है। तो जब लाइट इसके ऊपर रन करती है तो क्या होता है, जो आपका पेज पे जितना वाइट सरफेस होती है, यानी कि जहाँ पर इंक अवेलेबल नहीं होती है, वो सारी की सारी सरफेस आपकी जो जो रहती है वो इल्यूमिनेट हो जाती है लैंप की वजह से। अब वो जो लैंप आपकी इल्यूमिनेट हुई वो सिर्फ आपने उसने वाइट सरफेस को इल्यूमिनेट किया, जो ब्लैक सरफेस होती है जहाँ पर इंक अवेलेबल होती है वो वाली जगह आपकी इल्यूमिनेट नहीं होती है। तो अब हुआ क्या, जो आपकी वाइट सरफेस जो कि इल्यूमिनेट हुई थी तो वो जो सरफेस रहती है वो जाकर आपकी जो आपका ड्रम के ऊपर रहता है वो जाके स्टिक कर जाती है। मतलब कि पेज से जो कुछ आपकी इन्फॉर्मेशन थी वो एक्सट्रैक्ट हुई। कैसे एक्सट्रैक्ट हुई, जब आपकी लाइट उस पेज पर पड़ी तो उस पेज पर क्या हुआ, जितना भी आपका वाइट सरफेस था वो सारा का सारा इल्यूमिनेट हुआ और इल्यूमिनेट होके लेंस वगैरह अंदर लगे रहते हैं तो उससे रिफ्लेक्ट होते हुए ड्रम के ऊपर इम्पैक्ट पड़ता है। तो जब ड्रम के ऊपर आता है तो जहाँ पर भी आपका इंक अवेलेबल थी तो वो सरफेस आपकी इल्यूमिनेट नहीं हुई थी। तो जो सरफेस इल्यूमिनेट नहीं हुई थी उस जगह से आपके ड्रम के ऊपर के जो निगेटिव चार्ज होते हैं वो अवेलेबल हो जाते हैं, ठीक है। मतलब कि जब आपके ड्रम पे निगेटिव चार्ज ऑलरेडी अवेलेबल हो चुका था चार्जिंग कोरोना की वजह से, उसके बाद में जो आपके पेज से जो भी इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट हुई थी तो उसमें से जो भी आपकी पेज पे जो ब्लैक सरफेस थी यानी कि जो इंक्ड सरफेस थी वो आपकी इल्यूमिनेट नहीं हुई थी। तो वो जो सरफेस जो कि इल्यूमिनेट नहीं हुई थी वो जब आपके ड्रम पे इम्पैक्ट पड़ेगी तो वही सरफेस आपकी उसी उसी जगह पर सिर्फ निगेटिव चार्ज आपके बन जाएंगे। अब यहाँ पर इसको इस तरह से समझिए कि मान लीजिए कि जो आपका ये है, ये आपका एक है ड्रम, ठीक है। अब इस ड्रम के ऊपर क्या हुआ, एक आपकी जो भी लाइट थी वो जिस जिसने भी इंफॉर्मेशन को कैप्चर किया था वो सारी की सारी इसके ऊपर पड़ी, इम्पैक्ट आया। अब इम्पैक्ट आने पे क्या हुआ, जितनी भी आपकी जो आपका इंक सरफेस था उस उस जगह पर आपके ड्रम के ऊपर क्या हुआ, ये इस तरह से सारा का सारा जो निगेटिव चार्ज था वो बनने लगा। तो अब यहाँ पर इसका क्या मतलब हुआ कि इस जगह पर जहाँ पर भी आपका निगेटिव चार्ज अवेलेबल है तो उस जगह पर ये जो आपके जितने भी ये निगेटिव चार्जेस हैं तो यहाँ यहाँ पर आपकी इंक अवेलेबल है और ये वाली जो सरफेस जहाँ पर आपका कुछ भी अवेलेबल नहीं है वहाँ पर आपका वाइट सरफेस है। तो इसी तरह से आपकी जो इमेज आपके जो इन्फॉर्मेशन कैप्चर होती है उस पेज से वो सारी की सारी पूरे ड्रम के ऊपर इसी तरह से बन जाती है, ठीक है। और जो ड्रम होता है वो आपका कुछ रोलर के फॉर्मेट में होता है इस तरह से, तो इसी तरह से इसके ऊपर सारे के सारे निगेटिव चार्ज अवेलेबल हो जाएंगे। अब इतना तो हो गया आपका चार्जिंग और डेवलपिंग, ठीक है। अब यहाँ पर आपके जितने भी इंफॉर्मेशन थी वो सारी की सारी रोलर के ऊपर डेवलप हो गई निगेटिव चार्ज के फॉर्मेट में, यानी कि जो कुछ लिखा था वो सारा का सारा रोलर के ऊपर आपका निगेटिव चार्ज के फॉर्मेट में आपको दिखने लगा। अब यहाँ तक तो हो गया आपका डेवलपिंग और चार्जिंग वाला काम पूरा। अब इसके बाद में क्या हुआ कि जितनी इमेज थी वो इस पर बन चुकी है। अब हमको रिक्वायरमेंट है इसको इंक करने की। तो इंक करने के लिए क्या होता है कि अब थर्ड स्टेप आएगा जहाँ पर आपका जो टोनर रहता है वो सारे के सारे पॉजिटिवली चार्ज्ड होते हैं। तो जब टोनर आपका निगेटिव चार्ज के साथ में कांटेक्ट में आएगा तो पॉजिटिव निगेटिव चार्ज के जस्ट ऊपर आपका पॉजिटिव चार्ज अट्रैक्ट होने लगेगा। तो जिस जिस जगह पर आपका इमेज बनी थी निगेटिव चार्ज के फॉर्मेट में वो आपका पॉजिटिव चार्ज यानी कि टोनर को अट्रैक्ट कर लेगा। तो यानी कि जो रोलर के ऊपर आपकी इमेज इम्प्रिंट हो चुकी थी वो आपकी अब इंक्ड हो चुकी है। तो अब इसी चीज़ को आप इस जगह पर देखिए तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ से लाइट आई थी, ये आपका निगेटिव चार्ज उस उस जगह पर बन गया जहाँ जहाँ पर आपके इस पर्टिकुलर इमेज का चीज़ें थी उस उस जगह पर आपका निगेटिव चार्ज बन गया जहाँ जहाँ पर इंफॉर्मेशन थी। अब उसके बाद में यहाँ पर आपका रोलर जो रहता है वो मूव करता रहता है, ठीक है। रोलर इस तरह से आपका मूव करता रहता है। तो अब इसमें क्या होगा, जब ये मूव करके टोनर के पास में जाएगा, ये आपका टोनर है, तो टोनर से जो भी आपके पॉजिटिवली चार्ज्ड आपके इंक होती है, पॉजिटिवली चार्ज पाउडर्स होते हैं, फाइन पाउडर होता है, तो वो आपका निगेटिव चार्ज के साथ में कॉन्टैक्ट में आता रहेगा, तो वो आपका पूरा का पूरा जो भी इंफॉर्मेशन होती है ड्रम के ऊपर वो इंक्ड हो जाती है। अब यहाँ पर इसके बाद में इतना सारा काम हो गया। अब आपको चाहिए है पेपर की शीट, ताकि जितना भी इंफॉर्मेशन इंक हो चुकी है आपके ड्रम के ऊपर वो हम ट्रांसफ़र कर सकें पेपर पे। तो अब यहाँ पर फोटोकॉपी मशीन के जस्ट ऑपोजिट साइड से इंटर करेगी एक पेपर की शीट। अब इस पेपर की शीट जो रहती है जब ये इंटर करती है तो ये हो जाती है आपकी निगेटिवली चार्ज्ड। अब जब ये निगेटिव चार्ज हो चुकी है और क्योंकि ड्रम के ऊपर था निगेटिव चार्ज, उसके ऊपर आया आपका पॉजिटिव चार्ज जो कि टोनर था, और वापस से जब ये इंक आपकी ट्रांसफ़र होगी पेपर पे तो उसके लिए पेपर को होना पड़ेगा निगेटिव चार्ज, क्योंकि पॉजिटिव और निगेटिव अट्रैक्ट होते हैं। अभी मैंने आपको वर्किंग प्रिंसिपल बताया था कि आपके जो अपोजिट चार्जेस होते हैं वो अट्रैक्ट होते हैं, वो इसका बेसिक प्रिंसिपल है। तो यही चीज़ है कि ड्रम के ऊपर पहले था निगेटिव चार्ज, निगेटिव ने अट्रैक्ट किया पॉजिटिव टोनर को। अब यहाँ पर पॉजिटिव को वापस से ट्रांसफ़र करना है पेपर पे, तो उसके लिए पेपर को होना पड़ेगा निगेटिव चार्ज। तो पेपर जैसे ही इसके अंदर एंटर करता है तो पेपर आपका निगेटिवली चार्ज हो जाता है, और वो जब इसके कॉन्टैक्ट में आता है, ड्रम के कॉन्टैक्ट में, तो जो ट्रांसफ़र कोरोना होता है, यहाँ पर आपका ट्रांसफ़र कोरोना लगा है, तो ये ट्रांसफ़र कोरोना क्या करता है, जितनी भी चीज़ें आपकी इंक्ड फॉर्मेट में ड्रम के ऊपर होती हैं वो सारी की सारी आपकी पेपर पे ट्रांसफ़र कर देता है, ठीक है। अब जब आपकी पेपर पे ट्रांसफ़र हो चुकी हैं तब ये ट्रांसफ़र कोरोना ही ये पेपर को आगे मूव करता है, मतलब इसको जो है ड्रम से अलग करता है, क्योंकि वो तो आपका कांटेक्ट में है, क्योंकि वो पॉजिटिव और नेगेटिव अट्रैक्ट हो रहे हैं। तो अब इसकी वजह से ये ट्रांसफ़र कोरोना पेपर को ड्रम से अलग करता है। जब सारे के सारे इन्फॉर्मेशन अट्रैक्ट हो जाती है फिर ये आगे पेपर को पास कर देता है फ्यूज़र के पास में। यहाँ पर आपका फ्यूज़र अवेलेबल है, ये दो रोलर्स हैं, इसमें जो आपका अपर रोलर होता है ये आपका सिलिकॉन का होता है, लेकिन ये आपका हीट करता है, और जो नीचे वाला रोलर होता है इसको हम लोअर रोलर कहते हैं, लोअर रोलर फ्यूज़र बोलते हैं, जो आपका नॉर्मल रबर का फ्यूज़र होता है जो बस एक बेस बनाने के लिए यूज़ करा जाता है, ठीक है। तो अब जब ये पेपर की जो शीट होती है वो जब इस पे से ट्रांसफ़र करेगी तो अब यहाँ पर क्या होगा कि जो भी इंक थी, जो कि प्लास्टिक वाली इंक रहती है, तो वो आपका जो अपर रोलर होता है फ्यूज़र का, तो वो उसको हीट करके जो इंक रहती है वो उसमें से रिलीज़ करवाती है। और इससे क्या रहता है कि जो भी आपके टोनर से जो इंक अवेलेबल थी वो सारे की सारी उस पर्टिकुलर पेज पर फिक्स हो जाती है, ठीक है।
तो ये काम था इतना फ्यूज़र का। ये आपका फोर्थ स्टेप से लेकर के फाइव स्टेप तक सारे के सारे कंप्लीट हो गए फ्यूजिंग तक के। अब इसके बाद में हुआ क्या, जब यहाँ पर पूरी की पूरी इंक आपकी अवेलेबल हो चुकी है, अब इसके बाद में जो आपका पेपर है यहाँ से बाहर निकल जाएगा पेपर ट्रे में। इतना ही काम होता है फोटोकॉपी मशीन में इस तरह से। अब यहाँ पर जो आपका लास्ट में क्या था, फ्यूज़र से पास हुआ था पेपर और फ्यूज़र ने पेपर को किया था हीट। तो जब भी आपने फोटोकॉपी निकलते हुए देखा होगा तो फोटोकॉपी निकलने के जस्ट बाद में आप उसको टच करके देखिएगा तो वो आपकी थोड़ी सी गर्म आपको मालूम देती है, वो थोड़ी सी हॉट होती है। क्यों होती है, उसका रीज़न यही होता है कि लास्ट में जो फ्यूज़र रोलर होता है, फ्यूज़र रोलर वाला जो अपर रोलर होता है वो आपका उस पेपर को हीट करता है ताकि उसमें से इंक रिलीज़ हो सके। ठीक है, तो ये पॉइंट भी बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको समझ लीजिएगा। यहाँ पर मैंने पूरी की पूरी वर्किंग आपको समझाने की पूरी कोशिश करी है, उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो अब ये आपकी फ़ोटोकॉपी पूरी तैयार हो चुकी है, आपकी फ़ोटोकॉपी मशीन से फ़ोटोकॉपी बाहर निकल चुकी है। अब इसके बाद में जो आपका काम था फोटोकॉपी मशीन का वो तो हो चुका पूरा। तो अब यहाँ पर बहुत सारे टोनर के रेसिडुअल पार्टिकल्स बच जाते हैं, तो उसको रिमूव करने के लिए यहाँ पर दो क्लीनिंग रेसिडुअल चार्ज और क्लीनिंग रेसिडुअल टोनर, ये दोनों को क्लीन करने के लिए ये आपकी क्लीनिंग क्लीनिंग यूनिट लगी हुई है। ये आपके पूरे के पूरे ड्रम को क्लीन कर देते हैं ताकि जब दूसरी आपको फोटोकॉपी करनी हो किसी दूसरी चीज़ की तो वो आपकी इसी तरह से आराम से की जा सके। ठीक है, तो कुछ इसी तरह से ये सारा का सारा काम होता है फोटोकॉपी मशीन में। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। और अब मैंने जो कुछ भी आपको समझाया है, एक्सप्लेन किया है, वो सारा का सारा यहाँ पर आपके सामने ये तीन चार स्लाइड्स में लिखा हुआ है। ठीक है, तो जितना भी मैंने आपको समझाया है इसको पूरा एक बार रीड करिएगा यहाँ से। जब मैं आपको इसकी फोटोकॉपी सॉरी जब मैं आपको इसकी पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगी हमारे टेलीग्राम चैनल पर, वहाँ पर जब आप इसको रीड करेंगे एक बार तो आपको ये सारी चीज़ें बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएंगी। ठीक है, तो ये सारा का सारा है, आप चाहे तो उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए तो आपको ये समझ में आ जाएगा जो कुछ मैंने आपको बताया है। ठीक है, ये तीन स्लाइड है यहाँ पर, इसको पढ़ेंगे, जो मैंने आपको बताया है, एक्सप्लेन किया है वो आप मैच करेंगे। सेम चीज़ यहाँ पर लिखी हुई, मैं इसको इसी वजह से रिपीट नहीं कर रही हूँ। ठीक है, एक एक लाइन जो मैंने एक्सप्लेन करी है वो सारा का सारा यहाँ पर लाइन टू लाइन लिखा हुआ है, इसको पढ़ लीजिएगा। तो यहाँ पर आपकी फोटोकॉपी मशीन की जो वर्किंग होती है, जो वर्किंग प्रिंसिपल होता है, उसको बहुत अच्छे से हमने समझा है। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आ गया होगा। ये सारी चीज़ें आपको समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब आप इसका एग्जामिनेशन करेंगे फोटोकॉपी डॉक्यूमेंट का तो यही सारी चीज़ें आपको हेल्प करेंगी। ठीक है, तो यहाँ तक हमने फोटोकॉपी की जितने बेसिक चीज़ें होती हैं उसको समझ लिया है। अब जो इसका लास्ट पार्ट आएगा जहाँ पर हम बात करेंगे इसके एग्जामिनेशन की और फोरेंसिक सिग्निफिकेंस की, तो ये सारा का सारा अपना लास्ट पार्ट में हम कवर करेंगे। तो लास्ट पार्ट को देख लीजिएगा, वहाँ से आपके नेट के एग्जाम में बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस बन सकते हैं जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। और बहुत सारे आपके प्रीवियस ईयर पेपर में ऐसे क्वेश्चन बने भी हैं फोटोकॉपी मशीन के, जो आपकी वर्किंग वगैरह से रिलेटेड हैं, इसके जो पार्ट्स होते हैं उनसे रिलेटेड हैं, किस तरह से है वो हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर ये वीडियो होता है एंड इसकी पीडीएफ आपको मिल जाएगी टेलीग्राम चैनल पर। फेसबुक इंस्टा पर ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। BLOGGER पर आपको बहुत सारे एमसीक्यूज़ मिल जाएंगे, तो वहाँ पर ज़रूर से विजिट करिएगा। और ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुँच जाए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for watching me here.